रक्षा क्षेत्र में निजीकरण को लेकर आए दिन सरकार पर निशाना साधा जाता है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के निगमीकरण को लेकर अब चर्चाएँ और सरकार की तैयारियाँ दोनों ही तेज हो गई है, जिसका कारण है ढुलमुल रवैया और लेट लतीफी, जिसके कारण गुणवत्ता की कमी से ओएफबी की साख पर बट्टा लगा है। ऐसे में कर्मचारियों का विरोध तो जारी है, लेकिन सरकार ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज के निगमीकरण को बिना किसी बाधा के आगे बढ़ाने की दिशा में प्रयासरत दिखाई दे रही है, जो कि देश हित में आवश्यक है। दरअसल 16 मई को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने देश में ओएफबी के निगमीकरण की ओर ले जाने का एक बड़ा कदम उठाते हुए डिफेंस सेक्टर में चौहत्तर प्रतिशत एफडीआई का ऐलान कर दिया। विदेशी निवेश की सीमा उनचास से चौहत्तर फ़ीसदी करने पर फैक्ट्री बोर्ड का निगमीकरण किया जाएगा, जिससे रक्षा समेत वित्तीय क्षेत्र में भी एक बड़े सुधार के तौर पर देखा जा सकता है। गौरतलब है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहले ही आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत देश में रक्षा क्षेत्रों के 101 उपकरणों के आयात पर प्रतिबंध लगा चुके हैं। इस पर वित्त मंत्री ने बयान दिया कि इन सामानों में छोटे उत्पाद ही नहीं बल्कि लघु समेत उच्च वर्ग के कई उत्पाद शामिल हैं, जिसमें असॉल्ट राइफल से लेकर तकनीकी उत्पाद और लाइट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट भी होंगे। अब इन सभी का उत्पादन देश में ही होगा। वहीं प्रतिवर्ष इन प्रतिबंधित उत्पादों की संख्या बढ़ाई जाएगी। परंतु क्या यह संभव हो पाएगा? देश में रक्षा उत्पादन क्षेत्र में ओएफबी सबसे पुराने सरकारी संगठनों में से एक है। इसके अंतर्गत 41 Ordnance Factory, 13 Ordnance centre, 9 Ordnance institute है, जिनमें करीब अस्सी हजार कर्मचारी कार्यरत है। ऐसे में इनका विरोध इस फैसले पर महत्वपूर्ण माना जा रहा है, लेकिन राष्ट्र हित में सरकार द्वारा इसे नजरअंदाज करना लाजमी है, क्योंकि ओएफबी पर अनेकों प्रश्न चिन्ह लगे हुए हैं। इन सवालों का इसके जिम्मेदारों के पास ना तो कोई ठोस जवाब है और ना ही कोई प्रभावशाली हल। ओएफबी के निगमीकरण पर सवाल उठाने वालों को नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी की रिपोर्ट पर गौर करना चाहिए, जो बताती है कि ओएफबी के अंतर्गत बनने वाले रक्षा उपकरणों की गुणवत्ता लगातार गिरती जा रही है। सीएजी की पिछले पाँच वर्षों की रिपोर्ट के अनुसार ओएफबी अपने उत्पादन के लक्ष्य को पूरा नहीं कर पाई है। ये 50 फीसदी तक ही सिमट जाता है, किंतु यदि ओएफबी अच्छे रक्षा उपकरण बनाकर भेज रही होती तो इस बात को भी नजरअंदाज किया जा सकता था, लेकिन इन उपकरणों की गुणवत्ता इतने निम्न स्तर की हो गई है कि सेना को इनके बने हथियारों को इस्तेमाल करने में दिक्कतें हो रही है। आर्मी लगातार इसको लेकर सवाल उठाती रही है। मई 2019 में ही आर्मी ने ओएफबी द्वारा बनाए गए गोला बारूद, युद्धक टैंकों और आर्टिलरी समेत डिफेंस गन्स की गुणवत्ता पर नाराजगी जताते हुए रक्षा मंत्रालय से सीधे हस्तक्षेप करने की मांग की थी, जिसके बाद आर्मी और ओएफबी के बीच मतभेद साफ दिख गया था। आर्मी का कहना है कि खराब सामानों से न केवल पैसों का नुकसान होता है, बल्कि दुर्घटनाओं में सैनिकों को जान का भी खतरा रहता है। कई बार तो जम्मू कश्मीर में मुठभेड़ के दौरान जब सैनिकों ने आतंकियों पर ग्रेनेड अटैक किया तो वे फटे ही नहीं।
जो ओएफबी के कर्मचारियों और उसकी ढुलमुल कार्यशैली को दिखाता है। गौरतलब है कि जब जब ऐसे निगमीकरण की चर्चाएँ होती है तो कर्मचारी हड़ताल शुरू कर देते हैं। बात वर्ष 2000 की हो या 2019 से 20 की, इतना वक्त गुजर जाने के बावजूद इनकी कार्यशैली में कोई परिवर्तन नहीं आया है, जिसके चलते हमारे देश को रक्षा उपकरणों का आयात करना पड़ता है, जिसमें हजारों करोड़ों का बेजा खर्च आता है। यही नहीं, इन ओएफबी के बने उपकरण इतने निम्न और असहज होते हैं कि छोटे-छोटे देश भी इन्हें नहीं खरीदते हैं और इसके चलते निर्यात तो हो ही नहीं पाता है। ऐसे में जानकारों का मानना है कि अगर भारत को आत्मनिर्भर अभियान के अंतर्गत रक्षा उपकरणों का उत्पादन करना है तो ओएफबी के निगमीकरण के निर्णय को अडिग रखते हुए लागू करना चाहिए, जो कि एक कड़वी लेकिन असरदार दवा साबित होगी।